हेलो बच्चों कैसे आप लोग सब ठीटा के बढ़िया हैं बहुत बढ़ियां आज मैं आपको बताने जा रहा हूं आधुनिक एवं परमाड भष्की ऑर माडल्ण एंड इतॉमिक फिजिक्स परमड एक सुक्ष्मितम कड़े जो रासनी क्रिया में भाग ले सकता है परंत स्वतंथ और समने रह सकता है परमाड मुखेता तीन मुल कर एलेक्रन प्रोटान से मिलकर बनाओ थे पर्मार सबसे छोटा करें, राशानी क्रियां भाव ले सकता हैं, लेकिन स्वतन्च और साम नहीं दो सकता है, पर्मार के तीम मूल करें, कौन-कौन, इलेक्रान, प्रोटान और नुट्रान अब हमाते रेडियो अक्ट्यूटी रेडियो अक्ट्यूटी की खोज फ्रेंच वघ्णानिक हेनरी बेकुरेल, एम क्यूरी और प्य क्यूरी ने की थी खोज के लिए इन तीनों को संभूकत रूप से नोबर पूरस कार नहीं जा था जिन नाभिक में प्रोटान की संख्या 83 होती है, 83 होती है या उसे अधिक होती है वे अरस्थाई होती है अनस्टेबल होती है जिस नाभिक में प्रोटान की संख्या 83 होती है वे नाभिक अरस्थाई होती है अनस्टेबल होती है और अस्थाई तो प्राप करने के लिए वो ना नाभिक स्वतहीं अलफा बीटा और गामा कर उत्साजित करते रहते हैं इन्हें ही हम रेडियो एक्टिविटी करते हैं जिन पर्माड का प्रमाड कमांक 83 या उससे अधिक होता है वे अस्थाई होते हैं अस्थाई तुप्टाद करने के लिए ये नाभिक ये पर्माड स्वत सहीं अपने नाभिक से अलफा बीटा और गामा कर उत्साजित करते रहते हैं इसी घटना को हम रेडियो एक्टिविटी करते हैं रोबेट प्यरे और उनकी पत्नी मैडंक क्यूरी ने नए रेडियो एक्टिव तत्त्तों की खोज किती जिसको नाम था रेडियम रेडियम न सब्सक्राइब में नाम की रेक्टर एक हैएसा डिवाईस है यो इंद्धन के रूप में इस high oil के रूप में uranium 235 या plutonium 239 के प्योत्यों किया जाता है रियक्टर में मंदख मॉड्रेटर के रूप में भारीज़, हीवी वाटर या ग्रेफाइट का उप्योग किया जाता है रियक्टर में नियंत्रा कंट्रोलर के रूप में काड्मियम या बुरान छण का उप्योग किया जाता है पर्मार बम नावकी विखंडन के सिधान पर अधारी थे और हाइड्रोजन बम नावकी सलेहन नुक्लियर फ्यूजन की सिधान पर अधारी थे सुर्झ एवन तारों में उर्जा प्राफ्टो प्याद होती है उसका मुख्य स्व्रोथ नावकी सरूमय नूकलियर फ्यूजन है नावकी रियक्टर में अनेक प्रकार्गी समर्शानी पुपन किये जाते हैं जिसका उप्योग की किस्ता विज्ञान में क्रिस के छेत्र में किया जाता है अब हम आते हैं कैथोड किरण कैथोड किरण ने किवल उच उर्जावाले इलेक्रान के पुंजे यह इलेक्रानों के पुंजे जो उच उर्जावाले इलेक्रानों होते हैं उन्ही का यह पुंज ह होता है है कैथोर किनों की कोई सर विलियम पूर्क ने की यह सीथी देखा में चलती है और इस फ्लोरेस्जिंस मुत्प्रन करती है यह किरन विद्धूत और चुंकी शेट से विख्षेपित हो जाती है इनका वेग प्रकास की वेगता 1 पां 10 गुणा होता है इन किरणों की खोज गोल्ड इस्टाय ने की थी धन किरण धन आवशित करणों से बनी होती है यह सीधी रिखा में चलती है और विद्धु छेत से बिक्षेपित हो जाती है यह गैसों को आनिक्रित कर देथी है डायोड वाल का प्रियोग डिष्ट कारी के रूप में मतलब रेक्टिफार के रूप में प्रियोग के आया थे अर्थात इसके दौरान प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारां बदलते हैं डाइवर्ट वल की साहता से प्रत्यवर्ती धारा को दिश्ट धारा बदलते हैं अब आते हैं यक्सकिरण यक्सकिरण क्या होता है तो यक्सकिरण विद्धुचिम की तरंग होती है यक्सकिरण विद्धुचिम की तरंग होती है यह सिधी रेखाम चलती है यक्सकिरण की खो एक्सिलरेशन की घटना को प्रदसित करता है यह किरण व्रचा पर पढ़े तो मानोर शरीर को यह नुकसान पहुचाती है in Purna Pi Just a ब्रश्रीन के विद्धित्प्रभाव को मतलब अीज' अब यह फिरून का कहा कहा उपयोग होता है, तो सलिचि किच्चा में होता है, सलिचिकिच्चा में माणॉश precio की टूटी फूटी हेटिया, धसञी गोली, पथरी का पता लगाने में ये ये स्कुलन का उपयोग किया जाता है। रेडिज ग्राफीility के छत्ok में ये स्कुलन का उपयोग होकिया जाता है। Cancer में वह जए जाता है। मतलब जो बिमार स्कुल होती है। वो नशा हो जाती है। इंजिनिन के छेत में भी यस्क्रिणों का उप्यों किया जाता है। भवन के बनाने में पूल को बनाने में जो लोहा लगते हैं उस लोहे के अंदर दरार या हवा का बुलबुला पता लगाने के लिए यस्क्रिणों का उप्यों किया जाता है। बेवसाई की छेत में भी यस्क्रिणों का उप्योग किया जाता है, कृत्रिम हीरे में अंतर नकरी हीरा और असरी हीरा का पता लगाने में भी यस्क्रिणों का उप्योग किया जाता है, सीप में मोती है इसका पता लगाने के लिए यस्क्रिणों का उप्योग किया जाता है, उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, नोटिफिकेशन बिल को दबादिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले वीडियो आपको टापतो, जय हिंद, जय भारत